हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों, आपके GK सब्जेक्ट में हम टेस्ट पेपर टू को कंप्लीट कर चुके हैं और इसके साथ ही आपका ये जो सब्जेक्ट है इसके सभी चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं, इसका कोर्स कंप्लीट हो चुका है। आपने, हमें उम्मीद है कि आपने इसे अच्छे से लर्न किया है और अब पेपर है, आपके एग्जामिनेशंस शेड्यूल आपके पास पहुंच चुका है और आपको अब तैयारी करनी है, ठीक है, प्रिपरेशन करनी है, Revision करना है अच्छे से जो अभी तक आपको पढ़ाया गया है कंप्लीट, ठीक है, शुरू से लेकर आपने जो तैयारी करनी है वो ये देखिए, कंटेंट्स वाला पेज ओपन कीजिए। इसमें nature, India, world, language, science, sports and entertainment, ये आपने पढ़ लिए हैं सारे चैप्टर्स और इनका Revision करना है सभी का, शुरू से लेकर लास्ट तक का, ठीक है बच्चों। और इसके साथ ही आपको अदर्स जो आपके सब्जेक्ट है उनकी भी तैयारी करनी है, ठीक है। लेकिन जिस दिन जो सब्जेक्ट होगा आपके एनुअल एग्जामिनेशन में कुछ ब्रेक मिला है, ठीक है, यानी कि बीच-बीच में कुछ टाइम मिला है आपको, कुछ गैप मिला है, एक दिन का, दो दिन का, इस तरह का गैप मिला है आपको। और इस गैप में आपको इसी सब्जेक्ट का, जैसे मान लीजिए बारह तारीख तक, तो बारह तारीख से आपके पेपर है, ट्वेल्थ ऑफ मार्च से आपके फर्स्ट पेपर है आपका। उससे पहले आपने सभी की प्रिपरेशन करनी है, लेकिन एक दो दिन पहले से उसी पेपर की प्रिपरेशन ज़्यादा करनी है जिसके ट्वेल्थ को, बारह तारीख को जिसका पेपर है। ऐसे ही जो अगला जो पेपर होगा फिर उसकी तैयारी करनी है, फिर जब जब जो पेपर होगा उसकी तैयारी उसी तरीके से करनी है। और जिस पेपर में आप अपने आप को थोड़ा सा वीक महसूस करते हैं उसकी प्रैक्टिस ज़्यादा कीजिए, ठीक है, उसको ज़्यादा टाइम दीजिए। और आपको अच्छे से मार्क्स लेके आने हैं। कहीं पर कोई दिक्कत परेशानी होगी तो आप कॉल भी कर सकते हैं मैडम को, आपके पास सभी का नंबर है, ठीक है बच्चों। आप अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए इनकी, जो आपके ये कंटेंट्स है, जो आपका चैप्टर्स है उनकी भी, उसके अलावा ये जो टेस्ट पेपर आपको कराया गया है उसकी भी, दोनों टेस्ट पेपर, ठीक है, test paper one, test paper two, सभी की प्रैक्टिस आपको करवाई गई है। आपको भी अच्छे से उसका Revision करना है और अच्छी सी हैंड राइटिंग, इस बात को नोटिस कर लीजिए।
जिसकी हैंड राइटिंग जितनी अच्छी होगी, रीडेबल, पढ़ने लायक होना चाहिए अच्छे से, ठीक है। जब आपका क्वेश्चन पेपर आंसर शीट हमारे सामने आएगी तो खूबसूरत होना चाहिए, बढ़िया सा दिखना चाहिए वो, ठीक है। क्वेश्चन भी कंप्लीट लिखा हो, उसका आंसर भी कंप्लीट लिखा हो, शॉर्ट में नहीं, ठीक है। जैसा जिस तरीके से पूछा गया है उसी तरीके से उसका जवाब देना है, साफ साफ हैंडराइटिंग में, स्पेस छोड़कर बढ़िया सा, ठीक है। खूबसूरत हैंडराइटिंग में आप लिखिए और इम्प्रेसिव होना चाहिए वो, ठीक है। और अच्छे से आप तैयारी कीजिए। ऑल the best बच्चों, ठीक है।